हेलो एवरीवन, मैं आज क्लास ट्वेल्व Basu and dutta का ही chapter two valuation of goodwill जो चैप्टर है वो आपको आज बताने जा रही हूँ। इसका मैंने पार्ट वन लास्ट डे बताया था। उस पार्ट वन में आपने सीखा था Goodwill क्या है, क्या कॉन्सेप्ट है, बेसिक लेवल उसका, और उसमें आपने ये मेथड सीखा था एवरेज मेथड, जिसमें आपका दो होते हैं, simple average method and weighted average profit method आपने पार्ट वन वीडियो में देखा था मेरा। और आज मैं आपको पार्ट टू वीडियो में बताने जा रही हूँ super profit method and capitalisation method. Super profit में भी बहुत सारे हैं एंड capitalisation में भी बहुत सारे स्टेप्स हैं, वो आप आज इस वीडियो में देखिएगा। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं ये कह दूँ कि बहुत जन मेरे वीडियो को देख रहे हैं, फॉलो कर रहे हैं, बट मुझे सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, लाइक नहीं कर रहे हैं। तो आप प्लीज़ कीजिए और कमेंट भी कीजिए जो जो सम आपको चाहिए, इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा, जिससे मैं और आपके सम्स को कर पाऊँगी। तो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। तो चलिए तो हम अब चलते हैं super profit method की ओर। तो आपका super profit method ये रहा। Super profit method करने से पहले उसके कुछ फार्मूलाज हैं, वो देखिए। Super profit method में क्या रूल है, जब आप Goodwill, देखिए मैं यहाँ बेसिक लेवल नहीं बता रही हूँ, कॉन्सेप्ट भी नहीं बता रही हूँ, क्योंकि ये मैंने पार्ट वन में बता दिया था। तो ये सब आप देखने के लिए पार्ट वन देख के ही ये पार्ट टू देखिएगा। तो Goodwill फाइंड आउट जब करेंगे तो super profit into number of years purchase, ये तो आपको पता है, लेकिन super Profit के यहाँ पे हम लोगों का पार्ट वन में average profit हुआ करता था, लेकिन जब आपको super Profit बोलेगा तो यहाँ super Profit आ जाता है। अब देखिए super Goodwill find out करने के लिए आपको ये फार्मूला चाहिए। अब ये फार्मूला के लिए आपको super Profit होना कंपलसरी है, अगर नहीं होगा तो फिर super Profit निकालिएगा। तो super Profit का फार्मूला क्या होगा, average profit minus normal profit. Average profit को ही हम लोग एक्चुअल प्रॉफिट भी कहते हैं, ठीक है। और सिर्फ अगर आपका प्रॉफिट भी लिखा रहेगा तो आप समझ जाइएगा कि वो average profit ही है आपका, ठीक है। तो आप इसके लिए हम लोगों को ये चाहिए। अच्छा, average profit, अब super Profit का निकालने का ये फार्मूला है, तो तो अब हमें क्या चाहिए, average profit. आपको नॉर्मल प्रॉफिट यहाँ पे average profit तो आपको पता है कि कैसे निकलता है, मैंने पार्ट वन में बताया था average profit निकालने का फार्मूला। जितने भी प्रॉफिट होंगे जितने साल के सबको ऐड करके और जितने ईयर के होंगे उससे आप डिवाइड कीजिएगा, मतलब total profit by number of years. ये average profit का फार्मूला है, ये तो आपको पता है, ये चेंज नहीं हुआ है। हाँ, लेकिन नॉर्मल प्रॉफिट आपका नया आया है, उसको निकालने के लिए आपका ये फार्मूला है, normal rate of return into capital employed. अब capital employed नया आया तो उसको निकालने का ये फार्मूला है, एसेट माइनस लाइबिलिटीज़। ये आपको पता है एसेट मतलब क्या होता है, लाइबिलिटीज़ क्या होता है, अपनी क्लास इलेवन में बैलेंस शीट में किया होगा। तो एसेट मतलब जितने भी हमारे लॉन्ग पीरियड के लिए जिस चीज़ को हम टच कर पाते हैं, जैसे बिल्डिंग, फर्नीचर, ये सब हमारा, ये सब हमारा एसेट है। टेंजिबल, नॉन टेंजिबल, Goodwill हमारा क्या है, मैंने ये पार्ट वन में बताया हुआ है आपको। और लाइबिलिटीज़ तो आपको पता ही है कि कल हो के हमारा क्या बर्डन है, कल हमें चुकता करना पड़ेगा, ये सब हमारा लाइबिलिटीज़ होता है। तो एसेट जितने भी है और लाइबिलिटीज़ जितने भी है, इसे माइनस करने पे आपको कैपिटल अमाउंट मिल जाएगा। ठीक है, तो ये कैपिटल अगर मिल गया तो आपको नॉर्मल प्रॉफिट मिल जाएगा, नॉर्मल प्रॉफिट मिल जाएगा तो आपको super Profit भी मिल जाएगा। उसके बाद आप Goodwill फाइंड आउट कर पाएंगे। तो ये चार स्टेप्स से हमारा super profit method बनता है। ठीक है, तो चलिए सम्स की ओर। सम्स में हम लोग आज करेंगे ट्वेंटी सेवन नंबर सम्स। इसमें सम्स में है, देखिए super profit method है। ट्वेंटी सेवन नंबर सम्स में अ क्या कह रहा है, a firm earn net profit during the last five years में इन लोगों इनका क्या क्या प्रॉफिट था। फर्स्ट ईयर में सेवन थाउजेंड, सेकेंड ईयर में six thousand five hundred, third year में eight thousand and fourth year में seven thousand five hundred, fifth year में सिक्स थाउजेंड। ये पाँच साल का पाँच प्रॉफिट हुआ, तो इससे आपको average profit निकालना होगा। ये सब आप पार्ट वन में देखे थे, तो वो मैं बताऊंगी पहले, इसके बाद में देखिए कैपिटल इन्वेस्टमेंट, आपको यहाँ पे capital employed का जो अमाउंट है गिवन दे दिया है आपको। एसेट और माइनस जो लाइबिलिटी मैंने जो फॉर्मूला बताया था वो नहीं करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे कैपिटल का अमाउंट दे दिया है। अब फेयर रिटर्न ऑन कैपिटल, वही नॉर्मल प्रॉफिट का जो निकालने का फॉर्मूला था, ये नॉर्मल प्रॉफिट निकालने का फॉर्मूला, यहाँ पे capital employed, हाँ तो यहाँ पे जो फॉर्मूला था नॉर्मल प्रॉफिट का कि normal rate of return into capital employed, जितना भी कैपिटल रहेगा उस पर आपको rate of return, देखिए इसका बहुत सारा नाम होगा, नॉर्मल rate of return भी हो सकता है या fair rent rate of return भी लिखा रहेगा, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा। तो वही है आपकी बुक के सम्स में जो यहाँ पे है, देखिए यहाँ पे है a fair return on capital in the market twelve percent, तो वो यही है, इससे आपका नॉर्मल प्रॉफिट निकल जाएगा। अब आपको find out the value of goodwill of the basis if it is the based on three years. Goodwill आपको तीन साल का निकालना है जब आप गुडविल फाइंड आउट कीजिएगा। और purchase of average super profit past five year, मतलब ये पाँच साल का से आपको average profit निकालना होगा। ये सब मैंने सिखाया था पार्ट वन में, आप ध्यान दीजिएगा पार्ट वन, तभी पार्ट टू समझ में आएगा। तो चलिए सोल्यूशन में चलते हैं। ये रहा ट्वेंटी सेवन का सोल्यूशन। देखिए यहाँ पे ईयर्स लिखा, पाँच साल मैंने प्रॉफिट है इतना, फर्स्ट ईयर का, सेकेंड ईयर इतना, थर्ड ईयर इतना, फोर्थ ईयर इतना, फिफ्थ ईयर इतना, तो पाँचों को मैंने ऐड किया तो इतना आया। इतना आने से आपको average profit निकालना पड़ेगा। तो average profit के लिए आपका फॉर्मूला क्या था, total profit by number of years. ये मैंने यहाँ इस पार्ट वन में नहीं, पार्ट टू में नहीं लिखा है, ये पार्ट वन में हाँ मैंने बताया था आपको। तो average profit का total profit by number of years ये फॉर्मूला है। तो ये पैंतीस हज़ार यहाँ पे आया, इसका फाइव ईयर्स जो है वो मैंने डिवाइड किया तो आपको average profit मिल गया। अब average profit जब मिल गया और कैपिटल तो आपको गिवन ही था forty thousand, rate of return मतलब ये फेयर रिटर्न आपको ट्वेल्व परसेंट दिया था, तो इस हिसाब से आप नॉर्मल प्रॉफिट भी निकाल लीजिए। नॉर्मल प्रॉफिट का भी मैंने बताया फॉर्मूला क्या था, कैपिटल इंटू कैपिटल मतलब जो capital employed into normal rate of return जो रेट देगा वो। तो देखिए फोर्टी थाउजेंड आपका कैपिटल था, उसका twelve percent normal rate of return हुआ, तो इतना मिल गया नॉर्मल प्रॉफिट। ठीक है, अब हम नॉर्मल प्रॉफिट मिल गया तो हमको super Profit भी मिल जाएगा। super Profit का फॉर्मूला क्या था, average profit minus normal profit. तो average profit आपका यहाँ से निकला अभी सात हज़ार और नॉर्मल प्रॉफिट आपको मिल गया यहाँ से फोर्टी एट हंड्रेड। इन दोनों का माइनस कीजिएगा तो आपको super Profit मिल जाएगा। super Profit अगर मिल गया तो अब हम गुडविल भी फाइंड आउट कर लेंगे। गुडविल का फाइंड आउट करने का फॉर्मूला है super profit into number of years. तो आपको बोला था ना सब में कि गुडविल आपको कितने साल का करना है, थ्री इयर्स। सबसे नीचे लाइन में लिखा हुआ था, याद कीजिए। तो super Profit आपका ये बाईस सौ हुआ और number of years three year हो गया, इन दोनों का मल्टीप्लाई कीजिएगा तो आपको गुडविल अमाउंट मिल गया। ठीक है, तो अब चलिए हम चलते हैं नेक्स्ट सम में। ये रहा आपका next sums thirty eight number. From the following information calculate value of goodwill on the basis of three years purchase of super profit.
ठीक है, आपको क्या निकालना है, देखिए ध्यान से, आपको Goodwill फाइंड आउट करना है तीन साल का, और आपको super Profit के अंडर से ही, मतलब super Profit के थ्रू निकालना है, मतलब कौन सा मेथड यूज़ करना है super Profit का। तो देखिए टोटल एसेट आपका इतना दे दिया 24,50,000, लाइबिलिटी करंट लाइबिलिटी आपको दे दिया 95,500। करंट लाइबिलिटी से डरिएगा मत, लाइबिलिटी बोलिए करंट लाइबिलिटी बोलिए एक ही बात है। करंट लाइबिलिटी मतलब होता है कि जो पर डे का कहानी हो, और फिक्स्ड लाइबिलिटी का मतलब जो लॉन्ग पीरियड के लिए हो एक बार, ठीक है। तो चलिए average capital employed in the, यहाँ पे भी आपको कैपिटल का अमाउंट दे दिया है 20 lakh. Normal rate of return आपको दे दिया है 10%, ठीक है। ट्रेडिंग प्रॉफिट मतलब ही average profit, एक्चुअल प्रॉफिट इसी को कहते हैं। तीन साल का दिया है, देखिए तीन लाख बारह हज़ार, दो lakh eight, two lakh eighty eight thousand और थ्री लैक्स। तो इन तीनों से ऐड करके आपको average profit निकल जाएगा। डिवाइडेड कर दीजिएगा number of years. Fair remuneration to the partners, देखिए ये सब के लिए मैंने पार्ट वन में जब मैं सिक्स नंबर सम बता रही थी तो इसके सारे लिस्ट मैंने दिए हैं, वो प्लीज़ देखिएगा, क्योंकि उससे आपको पता चल जाएगा कि क्या क्या चीज़ ऐड करना है और क्या क्या चीज़ लेस करना है। मैंने वो लिस्ट दिया है ऐड का भी और लेस का भी। सिक्स नंबर सम्स में ही मैंने, जब मैं सिक्स नंबर स्टार्ट की थी पार्ट वन में, तो जब थोड़ा डिस्कस करने के बाद मैंने लिस्ट दिखाया, फिर सम डिस्कस किया। इसलिए सिक्स नंबर सम्स का पूरा देख के ही आप ये सम सब बनाया कीजिए और पार्ट वन देखना ना भूलें, ठीक है। तो चलिए फेयर रेम्यूनरेशन ये आपका दे दिया है। तो चलिए सोल्यूशन में चलते हैं। सोल्यूशन ये रहा thirty eight number, profit calculation of goodwill निकालना है super Profit के थ्रू। तो प्रॉफिट हो गया आपका फर्स्ट ईयर इतना, सेकेंड ईयर इतना, थर्ड ईयर इतना, तो तीनों ऐड करके आपको टोटल प्रॉफिट ये मिल गया। टोटल प्रॉफिट से आपको average profit निकालना है, total profit by number of years, number of year मतलब तीन साल ये जो है इसे मैंने डिवाइड किया तो आपको मिल गया average profit. अब यहाँ से देखिए, यहाँ पे जो वो रेम्यूनरेशन बोला था उसको मैंने माइनस किया, क्योंकि यहाँ पे क्या लाइनिंग था ये देखिए, fair remuneration to the partner for the service. आप यहाँ पे क्या कर रहे हैं, फेयर जो रेम्यूनरेशन मतलब क्या हुआ, खर्चा, जो खर्चा जो है वो आप क्या कर रहे हैं पार्टनर्स के थ्रू, मतलब सर्विस में जो पार्टनर्स लोग रेम्यूनरेशन खर्चा जो हुआ वो रिसीव कर रहे हैं। तो रिसीव किए तो मैंने उस लिस्ट में मैंने बताया था ऐड और लेस का, जितने भी इनकम रिसीव होते हैं, गेन होते हैं, वो सब लेस होता है, और जितने भी आपके लॉसेस होंगे, एबनॉर्मल लॉस होंगे, ये सब हमारा क्या होगा, ऐड होगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसीलिए मैंने लेस किया 40,000 रेम्यूनरेशन को और मिल गया हमें टू लाख सिक्सटी थाउजेंड इन दोनों का माइनस से, ठीक है।
तो ये हमारा average profit तो ये हुआ। जब आपका निकल जाएगा तब आप यहाँ पे ये कीजिएगा। लेकिन सिक्स नंबर जो पार्ट वन में आपको दिया हुआ था उसमें क्या था कि उसमें आपका क्या था पार्ट वन में कि जो जिस जिस ईयर में दिया है उस उस ईयर में क्या क्या ऐड और क्या क्या लेस होगा, उस पार्ट वन में आपने ये इसमें उसमें ये देखा था, क्योंकि वो सिंपल और वेटेड मेथड था। बट यहाँ पे अगर ऐसा बोल दे, कभी कभार इसमें भी बोल सकता है, अगर इसमें इसमें जो ईयर मेंशन कर देगा कि इसमें इतना रेमुनरेशन हुआ या फिर इसमें कुछ ऐसा इनकम हुआ, तो यहीं पे कर लीजिएगा, तब आपको निकालना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे वो नहीं बोला, जब रेमुनरेशन के लाइन में ये नहीं बोला कि किस ईयर में हुआ है, तो जब इस तरह से ना बोले तो हमें पता नहीं चलता है कि कौन से ईयर में ये चीज़ हो रहा है। तो क्या करेंगे, जब हम टोटल average profit निकाल लेंगे तब प्लस या माइनस जो करना होगा वो करेंगे। और प्लस क्या करते हैं और क्या माइनस करते हैं, इसके लिए मेरा पार्ट वन वीडियो सिक्स नंबर जब सम है वहाँ पे मैंने पूरा लिस्ट दिया है, तो वो देख लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मिल गया माइनस करके इतना average profit. Average profit मिलने के बाद आपको देख रहे कैपिटल आपका दे दिया था बीस लाख, नॉर्मल प्रॉफिट आपका बीस लाख था। नॉर्मल प्रॉफिट का फॉर्मूला मैंने यहाँ पे फॉर्मूला नहीं लिखा है, वहाँ पे तो फॉर्मूला लिखा ही है मैंने, इसीलिए वहाँ पे क्या फॉर्मूला था आपका नॉर्मल प्रॉफिट, एनपी मतलब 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 नॉर्मल प्रॉफिट, ठीक है। तो जब हम नॉर्मल प्रॉफिट का फॉर्मूला बिठाएंगे तो क्या लिखना फॉर्मूला था, capital into normal rate of return. तो नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न आपका टेन परसेंट है, उस पर निकालिएगा तो आपको नॉर्मल प्रॉफिट मिल जाएगा। अब हमारा सुपर एसपी मतलब मेरा super Profit, तो super Profit का फॉर्मूला क्या था, average profit minus N P, N P मतलब नॉर्मल प्रॉफिट। तो ये average profit आपको यहाँ पे अभी मैंने कहा ना दो लाख साठ हज़ार आया था average profit, तो उससे आप नॉर्मल प्रॉफिट ये दो लाख को माइनस कीजिए तो आपको मिल गया साठ हज़ार super Profit. जब भी मिल गया तो गुडविल निकाल लीजिए। गुडविल आपका सुपर क्या फॉर्मूला था, super profit into number of years. तो यहाँ पे मैंने बार बार यहाँ नहीं लिखा है फॉर्मूला, मैंने फर्स्ट पेज में जब ये वीडियो स्टार्ट की थी पहला पेज में ही मैंने लिख दिया था, वहाँ से फॉलो कर लीजिएगा। तो ये मल्टीप्लाई करने पे आपको गुडविल का अमाउंट मिल गया, ठीक है। अब चलिए हम चलते हैं capitalisation मेथड। ये अभी तक मैं जो बता रही थी वो super Profit का सारा था। पहला पार्ट वन वीडियो में मैंने बताया था average profit method, अब मैं बताने जा रही हूँ capitalisation मेथड। तीन ही मेथड होते हैं Goodwill के, पहला average profit method, दूसरा super profit method और तीसरा capitalisation मेथड। तो पार्ट वन में आपने average profit के दो पार्ट, उसके अंदर दो पार्ट होते हैं, तो वो मैंने बताया था। super profit को मैंने अभी बता दिया, अब capitalisation बताऊंगी, इसके भी दो पार्ट है। तो चलिए फर्स्ट पार्ट देखते हैं। देखिए capitalisation method, capitalisation of average profit पहला पार्ट है इसके अंदर का। इसमें आप जब Goodwill निकालिएगा तो देखिए total capitalisation value minus net asset चाहिए होगा। तो अब जब आपको ये चाहिए होगा तो टोटल capitalisation वैल्यू अगर ना दिया रहे गिवन तो उसको फाइंड आउट करना पड़ेगा। उसका फॉर्मूला है average profit by normal rate of return, ठीक है। और नेट एसेट भी अगर ना गिवन रहे तो उसका फॉर्मूला है total asset minus external liabilities. External मतलब बाहरी जो जो आपका बर्डन जो हुआ, लाइबिलिटी का मतलब क्या, कल हमको जाके चुकता करना है वो चीज़, तो वो चीज़ सब आपको दे दिया रहेगा। आउटसाइड भी बोल सकते हैं इसको, एक्सटर्नल को आउटसाइड भी बोला जा सकता है। तो ये है आपका नॉर्मल एक्सटर्नल लाइबिलिटीज़, ठीक है। तो ये आपका तीन हो गए, इसके अंदर का ये Goodwill, ये और सी, ठीक है, तीन ठो इसके अंदर का है। अब मैं देखिए इसी का फर्स्ट पार्ट तो अब ये देखिए आप, सेकेंड पार्ट है आपका ये capitalisation of super profit. ये था आपका average profit, ये है आपका super Profit. तो इसके में क्या फॉर्मूला है, जब Goodwill आप अगर फाइंड आउट कीजिएगा तो आपका फॉर्मूला बनेगा super profit by normal rate of return. Second super profit का निकालने का average minus normal profit, average का ही दूसरा नाम है एक्चुअल या फिर ट्रेडिंग प्रॉफिट, ठीक है। ये सब इसी के नाम है, सिर्फ सिंपल प्रॉफिट भी बोले तो यही है वो, ठीक है। अब हमको नॉर्मल प्रॉफिट चाहिए होगा, उसका फॉर्मूला है capital employed, ठीक है। ये कभी गिवन कर देता है, अगर नहीं किया तो उसका फॉर्मूला है एसेट माइनस एक्सटर्नल लाइबिलिटीज़। सिर्फ लाइबिलिटी बोले या एक्सटर्नल बोले या आउटसाइड मतलब बोले तो एक ही बात हुआ, मतलब बाहरी जो भी बर्डन पूंजी जो आपका लगा वो सब, ठीक है। और इनटू नॉर्मल प्रॉफिट में आप जब फॉर्मूला कीजिएगा तो capital employed से आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा नॉर्मल rate of return. इसका दूसरा नाम भी हो सकता है फेयर रेंटल, तो आप घबराइएगा मत, एक ही चीज़ हुआ, ठीक है। और capital employed के लिए आपको ये फॉर्मूला फॉलो करने पड़ेंगे। तो यहाँ पे चार ठो हो गए, ठीक है। तो अब चलिए हम चलते हैं सम्स में।
ये रहा आपका sums forty seven number. The average profit of a firm two lakh forty thousand. Average profit आपको गिवन कर दिया है, दो लाख चालीस हज़ार का average profit है, कोई डिवाइड वाइड नहीं करना पड़ेगा। टोटल टेंजिबल एसेट मतलब एसेट जो है आपका तीस लाख है और अदर लाइबिलिटीज़ आपका आठ लाख है, ठीक है। Normal rate of return ten percent है, capital employed. ये सब वर्ड सब देख के डरिएगा मत, अदर ये टेंजिबल ये सब डरिएगा मत, एक ही चीज़ हुआ, ठीक है। तो आपका एसेट्स इतना हो गए और लाइबिलिटी आपके इतने हो गए और नॉर्मल rate of return आपका ये दे दिया, किसके ऊपर, capital employed के ऊपर। और कैपिटल का अमाउंट आपको निकालना नहीं, वो यहाँ पे निकालना पड़ेगा क्योंकि कैपिटल अमाउंट नहीं दिया है, यहाँ पे एसेट और लाइबिलिटी दे दिया है, तो आपको फाइंड आउट करना पड़ेगा। Calculate the value of goodwill by capitalisation of super profit method. देखिए capitalisation निकालना है बट किसके थ्रू, super profit method के द्वारा, ठीक है। तो चलिए सम के सोल्यूशन में चलते हैं। ये रहा calculation of goodwill by capitalisation method. कौन सा मेथड, capitalisation, ठीक है। तो सबसे पहले तो नेट एसेट निकाल लेंगे। क्यों, अभी मैंने कहा था Goodwill निकालने के लिए हमको capitalisation वैल्यू निकालना पड़ेगा और नेट एसेट। तो नेट एसेट निकालिए, फिर capitalisation वैल्यू में निकालिए, फिर Goodwill निकलेगा। इसीलिए मैंने नेट एसेट निकालना है। तो नेट एसेट का फॉर्मूला क्या है, एसेट माइनस लाइबिलिटी। एसेट आपका तीस लाख का था, लाइबिलिटी आठ लाख का, इससे माइनस हुआ तो बाईस लाख हो गया, ठीक है, बाईस लाख हो गया नेट एसेट, ठीक है। अब हो गए तो ये एसेट आपके तीस लाख हो गए, लाइबिलिटीज़ आपके आठ लाख हो गए, तो इन दोनों में माइनस हो के आपके बाईस लाख निकल गए नेट एसेट। तो नेट एसेट जब मिल गया तो टोटल capitalisation वैल्यू में आपका फॉर्मूला है average profit by normal rate of return. तो average profit आपको बुक में गिवन था दो लाख चालीस हज़ार, नॉर्मल rate of return भी गिवन था टेन परसेंट। दो लाख चालीस हज़ार का टेन परसेंट मतलब डिवाइड कीजिएगा, मतलब कैलकुलेटर में कैसे कीजिएगा, two lakh forty thousand divide का साइन कीजिएगा, फिर टेन, फिर डिवाइड परसेंटेज का कर दीजिएगा, ठीक है। और नहीं तो आपको प्रॉब्लम हो रहा है तो two lakh forty thousand into hundred by ten, ठीक है, ऐसे भी कर सकते हैं, लेकिन उसमें टाइम लगेगा तो डायरेक्ट कीजिए two lakh forty thousand divide का साइन कीजिएगा, फिर टेन, फिर परसेंट का साइन दे दीजिएगा, तो आपको मिल जाएंगे चौबीस लाख, ठीक है।
अब आइए Goodwill आपको मिल जाएगा कैसे, ये दोनों हमको मिल गया तो अब तो Goodwill निकल जाएगा। Total capitalisation value minus net asset, this minus this, ये तो बाईस लाख और ये तो दे दीजिए आपका वैल्यू कितना था, capitalisation वैल्यू चौबीस लाख, चौबीस लाख माइनस नेट एसेट आपका कितना था बाईस लाख, ये रहा बाईस लाख, इन दोनों से माइनस हुआ तो आपको Goodwill मिल गया। ठीक है, तो ये रहे सम्स। अब चलिए हम नेक्स्ट सम्स में चलते हैं। फोर्टी नाइन नंबर सम्स में चलिए। फोर्टी नाइन नंबर सम्स में देखिए क्या कह रहा है। टोटल एसेट ऑफ चार लाख बीस हज़ार आपका एसेट है चार लाख बीस हज़ार, लाइबिलिटी है दो लाख बीस हज़ार। ठीक है, नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न आपका दिया हुआ है टेन परसेंट। ठीक है, इसमें आपका अर्न्ड प्रॉफिट मतलब वही प्रॉफिट क्या मतलब वही average profit बत्तीस हज़ार। ये बहुत इजी सम्स है, खुद भी कर लीजिएगा आप, फिर भी मैंने कर दिया। जो जो आपको चाहिए होगा और कमेंट कीजिएगा वो सब मैं बना दूँगी। Calculate the value of goodwill by capitalisation method, आपको capitalisation मेथड के थ्रू ही बनाना है। तो चलिए ना फोर्टी नाइन नंबर सम्स के सोल्यूशन में ये रहा। टोटल एसेट तो आपको दिया था, लाइबिलिटी भी बुक में गिवन है। Calculation goodwill by capitalisation method, इसी मेथड से बनाना है। तो नेट एसेट आपका टोटल एसेट चार लाख बीस हज़ार बुक में दिया था, लाइबिलिटी दो लाख बीस हज़ार, इनसे माइनस हुआ तो दो लाख नेट एसेट आपको मिल गया। अब capitalisation वैल्यू आपको निकालना है, उसका फॉर्मूला क्या था, average profit by normal rate of return. तो average profit आपको बुक में गिवन था बत्तीस हज़ार, normal rate of return ten percent, divide कीजिएगा इन दोनों से तो आपको ये मिल जाएगा। ठीक है, अब ये मिल गया तो आपको Goodwill भी मिल जाएगा। ये तो capitalisation value minus net asset, तो ये माइनस ये कर दीजिएगा तो आपको Goodwill का अमाउंट भी मिल गया। ये रहा आपका फोर्टी नाइन नंबर सम्स। अब चलिए हम चलते हैं capitalisation मेथड का ये पार्ट हो गया। अब हम चलते हैं ये पार्ट में। अभी तक आप कर रहे थे capitalisation of average profit, अब करिएगा capitalisation of super profit, super profit के रूल्स में। तो super Profit के रूल्स में हम चलते हैं, उसका सम्स है आपका फिफ्टी वन नंबर सम्स। देखिए फिफ्टी वन नंबर सम्स में क्या कह रहा है, अब business has earned average profit, average profit आपको दे दिया एक lakh, last few years and the normal rate of return of similar business ten percent, मतलब नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न कितना दिया टेन परसेंट। ठीक है, ये जो एक लाख average profit है, कुछ सालों का प्रॉफिट निकाल के आपको दे दिया है, आपको करना नहीं पड़ेगा, दे दिया है। फाइंड आउट क्या करना है, Goodwill. देखिए फर्स्ट में बोला है capitalisation of super profit के थ्रू बनाइए, और दूसरा बोला है कि जो super Profit आपका Goodwill का जो आ जाएगा उसका थ्री ईयर से मल्टीप्लाई करके परचेस मतलब करना पड़ेगा, जैसे आप पार्ट वन में किया करते थे वैसे। लेकिन पार्ट वन में आप एवरेज से मल्टीप्लाई करते थे नंबर ऑफ़ ईयर्स को, यहाँ पे बोला है super Profit से नंबर को माइनस करके आपको ये निकालना है। Second part, the asset of the business दस लाख, एसेट आपका दस लाख दिया है, और लाइबिलिटी एक्सटर्नल मतलब बाहरी लाइबिलिटी जो भी है वो एक लाख अस्सी हज़ार का है। ठीक है, तो चलिए सोल्यूशन में ये रहा solution. Calculation of goodwill by capitalisation of super profit. Capital employed निकालना पड़ेगा क्योंकि यहाँ कैपिटल नहीं दी है, तो फॉर्मूला है एसेट माइनस लाइबिलिटी। एसेट आपका दस लाख था, लाइबिलिटी आपका एक लाख अस्सी हज़ार था, इनसे माइनस करने पर आपको आठ लाख बीस हज़ार मिल गया कैपिटल। कैपिटल मिल गया तो आपको नॉर्मल प्रॉफिट तो पता है, ये बहुत इजी ही है, अब करते करते तो आपको इजी लगेगा। कैपिटल आपको आठ नहीं तो मिल गया, तो उससे आप नॉर्मल rate of return निकाल लीजिए फार्मूला का। तो ये तो फार्मूला में निकाला तो मैंने eighty two thousand normal profit निकल गया। ठीक है, ये निकल जाएगा तो ये भी निकल जाएगा, तो आपका ये निकल गया। अब हमको super Profit निकालना है। super Profit का फार्मूला क्या था, average profit minus normal profit. तो average profit आपको बुक में गिवन था एक लाख का, यहाँ नॉर्मल प्रॉफिट है आपका एटी टू थाउजेंड, ये तो दिए मैंने, तो इसे माइनस करके आपको super Profit मिल गया। super Profit मिल गया तो आपको Goodwill बोला था दो तरीके से निकालने। फर्स्ट निकालना था आपको super Profit के थ्रू, तो super Profit के थ्रू में हम मैंने फॉर्मूला क्या बताया था Goodwill का, super profit by normal rate of return. तो ये फॉर्मूला है आपका। तो super Profit अठारह हज़ार हुआ, नॉर्मल rate of return आपका टेन परसेंट दिया था बुक में, इन दोनों का डिवाइड कीजिएगा तो आपका ये मिल गया एक लाख अस्सी हज़ार। कैसे कीजिएगा, कैलकुलेटर में अठारह हज़ार लिखिएगा, उसके बाद डिवाइड का साइन दीजिएगा, फिर टेन, फिर परसेंट, फिर इक्वल्स टू दीजिएगा, आपको ये अमाउंट मिल जाएगा। ठीक है, और दूसरा पार्ट जो इसी समय दूसरा पार्ट बोला था कि super Profit को नंबर ऑफ़ ईयर्स कीजिए। कितना नंबर ऑफ़ ईयर्स था आपका, थ्री, थ्री साल से बोल, तीन साल से बोला था ना, तो super Profit तो आपका अठारह हज़ार था ही, यहाँ दे दीजिएगा। नंबर ऑफ़ ईयर्स आपका तीन से बोला था, इसलिए तीन से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो फिफ्टी फोर थाउजेंड आपका सेकेंड पार्ट भी निकल गया इस सम्स का। तो चलिए अब नेक्स्ट सम्स में चलते हैं। नेक्स्ट सम्स है आपका fifty six number.
56 नंबर में क्या कह रहा है, the following information are given. क्या क्या है, average capital employed, capital amount दे दिया एक लाख, नॉर्मल रेट दे दिया है टेन परसेंट, नेट प्रॉफिट पाँच साल का दिया है, देखिए ऐसे करके दिया है, इसका मतलब हमको average profit निकालना पड़ेगा। average profit एक तो दे देता है जब गिवन तो कोई बात ही नहीं, जब नहीं दिया रहेगा इस तरह से रहेगा तब तो आपको निकालना पड़ेगा। नंबर निकालने के लिए पता ही है आपको क्या फॉर्मूला होता है, total profit by number of years, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, profit included non recurring profit on an average basis fifteen hundred out of which three hundred at the recurring tendency remuneration of proprietors is eight hundred per annum which is not charge in profit and loss. देखिए ये सब चीज़ आपको प्लस और माइनस करना पड़ेगा, लेकिन ये इसमें ये मेंशन नहीं किया कि कौन से ईयर में कौन से कौन से ईयर में प्लस और कौन से ईयर में माइनस किया। जैसे मैंने पार्ट वन में, वीडियो पार्ट वन में सिक्स नंबर सम्स में मैंने ये लिस्ट दिया है आपको कि क्या क्या चीज़ ऐड होगा, क्या क्या चीज़ लेस होगा। वो चीज़ आप ना देखना ना भूले, क्योंकि वो देखिएगा तो ही आपको ये लिस्ट समझ में आएगा कि क्या चीज़ सब ऐड होगा, क्या चीज़ सब लेस होगा। तो यहाँ पे ये नहीं बोला है कि किस किस ईयर में हो रहा है। अगर ये जब ना बोले तो आप पूरा average profit का अमाउंट निकाल लीजिएगा, तब प्लस माइनस कीजिएगा इस सम्स में। लेकिन पार्ट वन में आपको ये ईयर में बोल दिया था कि इंक्लूडेड है, तो जब ईयर में बोल देता है तो हम लोग average profit निकालने से पहले ही जब हम लोग ऐड करते हैं, ऐड लेस करते हैं तभी करते हैं। पार्ट वन में देख लीजिएगा, सिक्स नंबर में कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। तो चलिए हम लोग जब हम लोग average profit करेंगे तब ये बात सब चीज़ हम लोग कर लेंगे, लेकिन ये याद रखिएगा इसका लिस्ट देखना ना भूले। पार्ट वन वीडियो में सिक्स नंबर सम्स जब मैंने स्टार्ट किया है तो मैंने ये लिस्ट बताया है। ये रहा फिफ्टी सिक्स नंबर सम्स। तो यहाँ पे ये फिफ्टी सिक्स में आपको एक लास्ट लास्ट लाइन छूट गया, compute the value of goodwill as per capitalisation of super profit method. आपको ये कैसे निकालना है, super profit method की तरह, ठीक है, के थ्रू निकालना है। तो चलिए फिफ्टी सिक्स का सोल्यूशन देखिए। कैपिटल ने आपको एक लाख दे दिया है, नॉर्मल प्रॉफिट आपका एक लाख दिया था, उसका ten percent normal rate of return बोला था, ये निकल गया टेन थाउजेंड। super Profit का फॉर्मूला क्या था, average profit minus normal profit, है ना, एनपी मतलब नॉर्मल प्रॉफिट।
लेकिन average profit मेरा गिवन नहीं था, इसीलिए हमको average profit पहले निकालना पड़ेगा। तो average profit, क्योंकि देखिए average profit ने इस तरह से दिया था, तो इस तरह से देने का मतलब हमको average profit निकालना पड़ेगा, दिया तो नहीं है, ठीक है। तो निकालने का फॉर्मूला तो पता है, average profit लिखिएगा, पाँच ईयर का पाँचों प्रॉफिट बुक में है, ये लिखिएगा, इस सबको ऐड करके आपको ये टोटल प्रॉफिट यहाँ पे लिख लीजिएगा, टोटल प्रॉफिट ये मिला। फॉर्मूला क्या आता है average profit का, मैंने यहाँ पे लिखा नहीं है, total profit by number of years, ये मैंने पार्ट वन में बताया है ऐसा। तो ये हो गया, पाँच साल है ना, ये पाँच साल से मैंने डिवाइड किया तो ये हमको मिल गया कितना, सत्रह हज़ार दो सौ। देखिए इससे मिला हमको average profit सत्रह हज़ार दो सौ। अब इसमें क्या प्लस और क्या माइनस होगा ये देखिए, इसमें आपको क्या क्या बोला था। सबसे पहले देखिए नॉन रिकरिंग प्रॉफिट, तो नॉन रिकरिंग प्रॉफिट का मतलब क्या हो गया, माइनस। मैंने ये लिस्ट में बताया था कि जितने भी प्रॉफिट होते हैं वो सब हमारे क्या होते हैं, लेस होते हैं, और जितने भी लॉस, एबनॉर्मल लॉस है, पार्ट वन वीडियो में बताया था मैंने सिक्स नंबर सम से करने से पहले, जो भी लॉस होते हैं, एबनॉर्मल लॉस होते हैं, वो सब लेस, वो सब क्या होते हैं, ऐड होते हैं सॉरी, और प्रॉफिट गेन सब जो है वो लेस होते हैं। तो ये पंद्रह सौ का नॉन रिकरिंग प्रॉफिट हुआ, इसलिए हमारा क्या हुआ, लेस हुआ, और थ्री हंड्रेड इसमें से आउट ऑफ हो गया, मतलब निकल गया, तो इसका मतलब वो क्या हो गया, रिकरिंग हो गया, इसीलिए वो क्या हो जाएगा हमारा, ऐड हो जाएगा, ठीक है। ये तो लिख दिया रिकरिंग टेंडेंसी, ठीक है। रेम्यूनरेशन ऑफ प्रोपराइटर मतलब एट हंड्रेड आप क्या किए हैं, which is not charge, PL में चार्ज नहीं हुआ, प्रोपराइटर मतलब पर्सनल यूज़ हो गया, तो पर्सनल यूज़ के लिए आप हटा लिए तो क्या हो जाएगा, ये भी हमारे लेस हो जाएंगे। ये सब चीज़ मैंने लिस्ट में लिखा, इसलिए इतने अच्छे से मैं यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं की हूँ। आप प्लीज़ पार्ट वन वीडियो का सिक्स नंबर सम्स के पहले ये मैंने पूरा लिस्ट दिया है, वो ज़रूर देख लीजिएगा। मैं यहाँ पे इतने एक्सप्लेन नहीं की हूँ, उस वीडियो में मैं एक्सप्लेन की हूँ, ठीक है। तो चलिए, तो माइनस पंद्रह सौ plus three hundred minus eight hundred यहाँ कीजिएगा, क्योंकि यहाँ में मेंशन नहीं है कि किस किस ईयर में है। अगर मेंशन करता तो आप यहीं पे प्लस माइनस करते, तब ये टोटल निकलता, जैसे सिक्स नंबर पार्ट वन में हुआ था, ईयर में ही किया था, इसीलिए मैंने वहाँ किया है। बट यहाँ ये नहीं बोला है, यहाँ बोला है जब ईयर मेंशन ना करे तो पूरा average profit निकाल लीजिएगा, फिर प्लस माइनस कीजिएगा। तो ये करने से आपको ये मिल गया, ठीक है। ये जब मिल गया तो आपको super Profit का formula average profit minus normal profit होता है। तो नॉर्मल प्रॉफिट होता है Average profit ये अमाउंट हुआ। नॉर्मल प्रॉफिट आपका क्या निकला था, दस हज़ार, तो दस हज़ार यहाँ पे मैंने माइनस किया तो इससे इसका हो गया पाँच हज़ार दो सौ super Profit निकल गया। अब super Profit निकल गया तो गुडविल निकाल लीजिए। गुडविल super Profit के थ्रू क्या फॉर्मूला था, super profit by normal rate of return. Super profit आपका फाइव थाउजेंड टू हंड्रेड आया, normal rate of return ten percent, ये डिवाइड कीजिएगा, बस अमाउंट आ गया। ये रहा आपका गुडविल। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलें और इसी तरीके से मुझे कमेंट कीजिए। जो जो सम नहीं आता है मुझे कहिए, मैं बना के समझाऊंगी। और कुछ भी ना समझ में आए तो वो भी मुझे आप क्वेश्चन कर सकते हैं, नहीं तो मेरे फेसबुक के पेज में भी कमेंट कर सकते हैं, लिख सकते हैं, अपने डाउट क्लियर कर सकते हैं। और एक बात, बहुत जन, बहुत लोग देख रहे हैं बट वो मुझे, मुझे ना सब्सक्राइब कर रहे हैं ना लाइक कर रहे हैं। सो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और इसी तरीके से कमेंट कीजिए। Thank you.